हे गाईस तो आप जानना चाहते हैं कि क्या खाली पेट सोने से आपका वजन कम हो सकता है यह सवाल बहुत से लोग पूछते हैं और सच में इसका जवाब हाँ या ना में देना इतना आसान नहीं है इसके बारे में बहुत सी बातें कही जाती है लेकिन आईए इसे समझते हैं और देखते हैं कि विज्ञान क्या कहता है यह सोचना लाजमी है कि अगर आप रात को खाना नहीं खाएंगे तो आपका शरीर अपने आप फैट बर्न करना शुरू कर देगा मतलब यह थोड़ा समझ में आता है है ना सोने से पहले कम कैलोरी फैट के रूप में जमा करने के लिए कम लेकिन हमारा शरीर उससे थोड़ा ज्यादा जटिल है ओके तो चलिए मेटाबॉलिज्म के बारे में बात करते हैं मेटाबॉलिज्म एक जटिल प्रक्रिया है लेकिन इससे समझना बहुत महत्वपूर्ण है मेटाबॉलिज्म मूल रूप से वह प्रक्रिया है जि जब आप सो रहे होते हैं, तब भी आपका शरीर उर्जा का उप्योग करता है, जैसे कि आपके दिल की धड़कन और श्वास के लिए. अब यह सच है कि जब आप कम खाते हैं, तो आपका मेटाबॉलिज्म थोड़ा धीमा हो सकता है. यह शरीर की एक प्राकृतिक प्रतिक्रिया है. आपका शरीर ऐसा है, रुको, मुझे उतना इंधन नहीं मिल रहा है, मुझे उर्जा बचाना बहतर है. यह एक सुरक्षा तंत्र है, जो आपके शरीर को भूख से बचाने के लिए विक्सित हुआ है. लेकिन यहाँ एक बात है, भूखे पेट सोना आपके मेटाबॉलिजम को बढ़ावा देने या तेजी से फैट बर्न करने की कुंजी नहीं है. वास्तव में यह आपके शरीर को तनाव में डाल सकता है. वास्तव में वास्तव में उल्टा असर कर सकता है और आपकी नींद में खलल डाल सकता है. अच्छी नींद आपके मेटाबॉलिजम को संतुलित रखने के लिए महत्वपूर्ण है. इसलिए भूखे पेट सोने के बजाए संतुलित आहार और नियमित व्यायाम पर ध्यान दें. जब आपको बहुत ज्यादा भूख लगती है तो आपका शरीर ग्रेलिन नामक एक हार्मोन छोड़ता है, जो मूल रूप से आपके शरीर का यह कहने का तरीका है कि मुझे खाना दो, ग्रेलिन के कारण सोना और सोते रहना मुश्किल हो सकता है. और जानते हैं क्या, पर्याप्त नींद न लेने से वास्तव में आपके मेटाबॉलिजम में गड़बड़ी आ सकती है, और लंबे समय में वजन कम करना मुश्किल हो सकता है. ठीक है, तो आप खाली पेट सोने में काम्याब रहें? आपने रात को खाने से परहेज किया और सोचा किया आपके लिए अच्छा होगा. इच्छा शक्ती के लिए पांच अंक. आपने अपनी इच्छा शक्ती को साबित किया और खुद पर गर्व महसूस किया. लेकिन अब सामान या अनुभव है, जिसे हम में से कई लोग महसूस करते हैं. ऐसा इसलिए है, क्योंकि जब आप अपने शरीर को बहुत देर तक भोजन से बंचित रखते हैं, तो इससे बाद में तीवर लालसा और ज्यादा खाना पड़ सकता है. यह एक प्रकार का प्रतिकारक हार्मोन जिसके बारे में हमने बात की थी, यह हार्मोन आपके पेट को खाली होने पर संकेत देता है. हाँ, जब आप भूखे उठते हैं, तो यह बदला लेने के लिए वापस आ जाता है. यह हार्मोन आपके भूख को और भी बढ़ा देता है. इससे अस्वास्थिकर सेक्शन के समय को संतुलित रखें और भूख को नियंत्रित करने के लिए नियमित अंतराल पर खाएं. इससे आप वहतर विकल्प चुन सकते हैं और अपने स्वास्थे को बनाए रख सकते हैं. याद रखें, संतुलित आहार और नियमित भोजन आपके शरीर को स्वस्थ औ अपने शरीर को इंधन नहीं देते हैं? अपने शरीर को एक कार की तरह समझें. जैसे एक कार को सुचारू रूप से चलने के लिए इंधन की आवश्यक्ता होती है. वैसे ही हमारे शरीर को भी उर्जा की आवश्यक्ता होती है. आप यह नहीं चाहेंगे कारू रूप से चल स्वस्थ भोजन, जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट और वसा शामिल हैं, आपके शरीर को आवश्यक पोशक तत्वप्रदान करते हैं. जब आप सोने से पहले परियाप्त भोजन नहीं करते हैं, तो हो सकता है कि आपके शरीर में रात के दौरान अपने सभी महत्वपूर्ण कारियों को करने के लिए परियाप्त उर्जा न हो. यह आपके नींद के पैटरन को भी प्रभावित कर सकता है, जिससे आप रात में बार-बार जाग सकते हैं और सुबह ठका हुआ महसूस कर सकते हैं. इसमें मानस्पेशियों की मरमत, उतकों का निर्मान और आपके हार्मोन को नियंतरन में रखने जैसी चीजें शामिल हैं. इसके अलावा, सोने से पहले सही भोजन करने से आपकी नींद की गुणवत्ता में सुधार हो सकता है, जिससे आप अधिक तासगी और उर्जा के साथ जाग सकते हैं. इसलिए अपने शरीर को इंधन देना न भूलें, ताकि आप स्वस्थ और सक्रिय रह सकें. सेक्शन 6. वजन प्रबंधन के लिए संतुलित आहार का महत्व. ठीक है, तो हमने इस बारे में बात की है कि सोने से पहले खुद को भूखा रखना इसका जवाब क्यों नहीं है? पर क्या है? एक संतुलित आहार महत्वपूर्ण है. दिन भर में संपूर्ण, खाद्यपदार्थ खाने पर ध्यान दें, जैसे फल, सबजियां, लीन प्रोटीन और साबुत अनाज. ये खाद्यपदार्थ आपके शरीर को उन पोशक तत्वों से भरपूर करते हैं, जिनकी उसे ठीक से काम करने और आपको भरा हुआ और संतुष्ट महसूस कराने में खाद की थी. खैर, यह केवल इस बारे में नहीं है कि आपको कितनी नीद आती है, बलकि आपकी नीद की गुणवत्ता भी मायने रखती है. जब आप अच्छी तरह से आराम कर लेते हैं, तो आपका शरीर ऐसे हार्मोन का उतपादन करता है, जो भूख और मेटाबॉलिजम उनको नियंत्रित करते हैं. हर रात साथ से नौ घंटे की अच्छी नीद लेना का लक्ष रखें. सोने से पहले आराम करने की दिनचर्या बनाएं. सुनिश्चित करें कि आपका शयनकक्ष अंधेरा और ठंडा हो और सोने से पहले कैफीन और शराब से बच. सेक्षन आठ. टिकाव आदतें न की अत्यधिक उपाय. क्रैश डाइट और अत्यधिक उपाय जल्दी वजन घटाने के लिए आकरशक लग सकते हैं, लेकिन वे अकसर लंबे समय तक टिकाव नहीं होते हैं. वंचित करने पर ध्यान के इंद्रित करने के बजाए, अपनी ज सेक्षन 10 तो क्या आपको देर रात के नाश्टे को छोड़ देना चाहिए? बात ये है, ये जरूरी नहीं है कि आप खाते हैं बलकि खाते हैं और आपकी संपूर्ण जीवन शैली की आदतें सबसे ज्यादा मायने रख दी हैं वजन प्रबंधन के लिए. सख्त नियमों पर ध्यान के अधिरे बदलाव करें और अपने स्वास्थ्य और तंदरुस्ती के लिए एक संतुलित द्रिश्टिकोन को प्राथमिकता दें. तो आगे बढ़ें और उस देर रात के नाश्टे का आनंद लें यदि आपको इसकी आवश्चक्ता हो, बस इसे हेल्दी बनाएं और याद र